अगर दुकान का मुख आगे की दिशा में हो तो क्या करना चाहिए, चलिए जानते हैं कुछ उपाय। नमस्कार, स्वागत है आपका My Jyotish में, मैं हूं देश मंगल। दुकान में बरकत अच्छी हो ये सभी दुकानदार चाहते हैं और वे हमेशा चाहेंगे कि उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएं और उनसे सामान खरीदें, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि उनकी खरीदारी ना हो पाए, बल्कि सभी यही चाहते हैं कि उनको अच्छी धन प्राप्ति हो और कभी भी धन की कमी महसूस ना हो और अच्छे से अपना घर और परिवार चला सके। पर अगर हम बात करें दिशा और वास्तु की तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण रखता है, क्योंकि दुकान का मुख अगर आगे की तरफ हुआ, अर्थात अगर आगे की दिशा में दुकान हुआ तो वह बहुत ही अधिक फल देता है, ऐसा कहा गया है। और अगर वही बात करें किसी और मुख की तो वह इतना फलदायी नहीं माना जाता है। इसलिए कहा जाता है कि दुकान का आगे की ओर मुख होना बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। और साथ ही साथ वास्तु का भी इसमें बहुत बड़ा हिस्सा माना जाता है, क्योंकि इससे आपकी दुकान की अच्छी खासी धन प्राप्ति होगी और साथ ही साथ आपका व्यापार बहुत आगे तक चलेगा। तो चलिए जानते हैं, अगर आपकी दुकान का मुख दक्षिण की ओर हो तो ऐसे कौन से उपाय हैं जो आप आजमा सकते हैं। दरिद्रता से मुक्ति के लिए ज़रूरी है अपने ग्रह नक्षत्रों की जानकारी। ऐसा कहा जाता है कि आग्नेय मुखी दुकान में इन दोनों का प्रभाव हमेशा रहता है, वह है पूर्व और दक्षिण, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि ये दोनों यानी पूर्व और दक्षिण बीच का कोण होते हैं। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि इसके लिए तो खास कर पूर्व मुखी का ही उपाय अपनाया जाना चाहिए। साथ ही साथ यह भी बताया गया है, अगर आप दुकान का जो आगे का हिस्सा होता है यानी जो फ्रंट फेस होता है वो हमेशा चौड़ा ही होना चाहिए, फिर चाहे पीछे का हिस्सा कैसा भी हो। अगर आगे का हिस्सा का हिस्सा हमेशा चौड़ा ही होना चाहिए, इसलिए इसे सिंहमुखी का दुकान भी कहा जाता है। अगर आग्नेय कौन मुखी दुकान आपका किसी भी मार्केट के लाइन बंद में है और अगर उसके सामने कोई भी दुकान जो लाइन बंद हो तो आप बेझिझक रहिए, उससे आपको कोई नुकसान नहीं हो सकता, बल्कि इससे अच्छा ही माना जाता है और नुकसान का तो कोई सवाल ही नहीं होता। हमेशा इस बात का ध्यान रखें जो कि आपका आग्नेय कौन है आपके दुकान का, तो उसे हमेशा दक्षिण की दिशा में ही रखें और ध्यान रखें कि आपका मुख उत्तर में ही होना चाहिए। इसका मतलब है कि जो भी उस दुकान का मालिक है उसका मुख उत्तर की तरफ हो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो वह आपको मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। अपने व्यापार से संबंधित चीज़ों पर और बंकी भी इतनी अच्छी प्राप्ति नहीं हो पाती। इन सब छोटे-छोटे चीज़ों का ध्यान रखने से ही दुकान अच्छा चल पाता है और अगर कोई भी वास्तु दोष पाता है तो वह जल्दी से हट जाता है। आग्नेय कोण यानी आपके जो दुकान का सामने का हिस्सा है यानी फ्रंट फेस में हमेशा शेड लगाकर ही रखना चाहिए। इस बात का ध्यान रखें कि जो भी शेड आप लगा रहे हैं वह सारा दक्षिण का भाग ढक ले। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि दक्षिण का बिल्कुल भी थोड़ा सा भी भाग नहीं दिखना चाहिए। आखिरी उपाय ये है कि इतनी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप अपना दुकान खोलें और उसका कोई भी सामान आपका जो जल्दी बिक जाता है उसे हमेशा सामने रखें ताकि लोग उस सामान से आकर्षित हों और आपकी खरीदारी जल्दी से जल्द हो।